ओम सिरी गनी शायन अमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 16 अपरेल मंगलवार के रासी फल के बारे में की हा दिन तो लारासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंदित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्ध्यार्तियों को भी उच्छ सिख्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिख्षा की कामना पूरी हो सकती है ज्यादोस्तो कार्य चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं जैंदोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्रे वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का क्यामिया भी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव को सकता है कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्ति आप अपने कर्षित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजुनों को खलीगी साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके काराले में आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है कारे सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथी साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रबंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रतिकूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहां सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुख प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुख को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेत्र में भी काम के अधिक्ता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी महनत करनी पड़ेगी परदोड के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरद्धी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सायोग की संबहवना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सायोग हो सकता है जयादोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनन्द लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रत दी होगी जैदुस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लखी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज ग्रेहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विध्यर्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तों साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तों आज आप इश्णान आदिश्य निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री राम के मंदिर जाएं और दाहिने हाथ के अंगूटे से हनुमान जी के सर से सिंदूर लेकर सीता माता के चर्णों में लगा दें और अपनी मनो काम नए मांगें जा दोस्तों ऐसा करने से भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे और आपकी हर मनो कामना पूरी होगी जा दोस्तों आप इस प्रिकारिस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान बजरंग बली का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद